Hello friends, welcome to Mining Mirror and welcome to another informative video. This video is regarding Mohs scale of hardness. पहले जानते हैं कि scale of hardness क्या है। Scale of hardness एक लिस्ट ऑफ minerals है जिसका वन टू टेन में उनका hardness को डिवाइड किया हुआ है। तो ये एक कन्वीनियंट टूल है एक geologist के लिए, एक mineralogist के लिए, एक इवन तो for mining engineers it is a very much convenient way to help to identify the minerals. तो कोई भी mineral हम लोग को मिला उसका, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए ये बहुत हेल्पिंग टूल है और ये बहुत हेल्प करता है उसका hardness को पता लगाने के लिए। तो एक mineral का hardness के बारे में अगर हम लोग बात करेंगे, एक hardness को अगर हम लोग डिफाइन करेंगे, वो एक रिलेटिव रेजिस्टेंस टू scratching, क्योंकि कोई भी चीज़ का हम hardness पता लगाना चाहिए तो उसको जो हम लोग को नोन minerals है जिसका hardness हम लोग को पता है, जो उसके साथ उसको स्क्रैच करेंगे, अगर उसमें scratching के बाद जो रिजल्ट्स आता है उसमें पता लग जाएगा कि जो नोन minerals से हम लोग उसको स्क्रैच किए उससे वो उसका hardness कम है या ज़्यादा है। तो ये क्या ना एक प्रिसाइज तो नहीं बोल पाएंगे कि ये जो टूल है scale of hardness है ये प्रिसाइज है कि कोई भी नया हम लोग को mineral मिला तो वो उसका hardness इतना है, नहीं, प्रिसाइज नहीं बोल पाएंगे कि 3.2 है कि 3.12 है, थ्री थ्री पॉइंट फाइव है, लेकिन हम लोग रफली एक आइडिया मिल जाएगा कि इसका hardness यहाँ से यहाँ तक वैरी होता है। तो ये चीज़ Mohs scale hardness है। और ये तो ये किट डेवलप किए थे fredric mohs, तो उसको हम लोग बोलते हैं scratch kit. इसमें क्या है कि उसका पिक्चर भी हम दिखाएंगे कि एक बॉक्स रहता है, उसमें 10 mineral रहता है जिसका hardness हम लोग को पहले से पता रहता है, और वो क्या ना ईजी होता है कहीं भी कैरी करने के लिए। तो कहीं भी हम लोग geologist जाता है एक्सप्लोर करने, कोई भी माइनिंग इंजीनियर या जो एक्सप्लोरर होते हैं उनके पास वो रहता है कि कहीं भी जाओ, कहीं भी एक mineral तुम्हें मिला, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए वो बहुत हेल्प करता है। ये उसका पिक्चर है, ये scratch kit बोलते हैं। इसमें सारा चीज़ रहता है। देखिए जितना भी हम लोग का 10 minerals है वो जिसके बारे में हम बात अभी बात करेंगे, जो 10 mineral है उसका 1 टू 10 में उसको डिवाइड किया हुआ है। उसके बाद भी देखिए पेंसिल्स है, छोटा छोटा knife है, आगे में एक स्क्रू ड्राइवर टाइप का है। तो इस सारा चीज़ का hardness अलग अलग है। और भी बहुत सारा चीज़ है जो हम लोग सबको जानना चाहिए, सबको इसमें नॉलेज होना चाहिए, वो चीज़ें हम बाद में बताएंगे। तो पहले चलते हैं 10 minerals में जिसको हम लोग scale of hardness बोलते हैं। फर्स्ट talc, ये इसका hardness 1 है। Talc बोलने से समझ में आ जाता है कि जो भी हम लोग का पाउडर्स बनता है उसमें ये वाला mineral use किया जाता है, क्योंकि इसका प्रॉपर्टी रहता है कि ये फ्रेगरेंस को, जो स्मेल्स होता है उसको वो ज़्यादा देर कैप्चर करके रख सकता है। ये सॉफ्ट रहता है और ये वाइटिश टाइप का होता है, तो इसमें पाउडर में यूज किया जाता है। तो इसका hardness सबसे कम है 1।
टू में कौन है? Gypsum, ये हम लोग का मैक्सिमम रिफ्रैक्टरीज में भी यूज़ करते हैं gypsum. Three calcite, four fluorite, five apatite, six feldspar, seven quartz, eight topaz, nine corundum, ten diamond. One हो गया सबसे सॉफ्ट मटेरियल और टेन diamond हो गया सबसे हार्ड मटेरियल। तो hardness इसी प्रकार से scale, Mohs scale of hardness को डिवाइड किया गया है। अब बात करते हैं कुछ, ये हो गया उसका टेबल जो वन टू टेन है और minerals इसमें लिखा हुआ है और उसका केमिकल फार्मूलाज। इसको याद रखने के लिए क्या बेस्ट रहता है कि इधर आप बाय नेम याद रख लीजिए, talc, gypsum, calcite जो भी है, नहीं तो उसका जो इनिशियल्स है उसको याद रख लीजिए, वो सबसे बेस्ट होता है। जैसे मैं याद रखा था T G C F A F Q T C D, एक रिदम बना देगा, T G C F A F Q T C D, नहीं तो जैसे भी आपको कॉन्फिडेंट लगे वैसे ही उसको याद रख लीजिएगा। वो सबसे है ना बहुत ये हेल्पफुल होता है लाइफ में, चाहे कोई भी हो, माइनिंग इंजीनियर हो, माइनिंग कोई भी, इसमें कोई कैटेगरी नहीं है, ये सबके लिए ये इन्फॉर्मेटिव है। अब बात करते हैं कुछ दूसरा चीज़ का, कुछ अलग चीज़ का जिसका hardness हम लोग को पता होना चाहिए डेली लाइफ में। पहले बात कर लेते हैं जो वन टू टेन वो तो है ही, उसके बाद क्या क्या है। उससे कम जो hardness है वो है zero point five to zero point six, जो नॉर्मल यूज के लिए हम लोग डेली लाइफ में इनकाउंटर होते हैं उसको हम लोग, मैं बात कर रहा हूँ। पहले हो गया candle wax, sodium potassium candle wax zero point five to zero point six, talc one है, ओके, ग्राफाइट, टीन, आइस, तो वन पॉइंट फाइव है। देखिए उससे पहले हम आपको बताना चाहेंगे, हम लोग का जो नाखून है ये सबसे ईजी है, ये चीज़ को याद रखना कि हम लोग का जो नाखून है, जो नेल्स है ना, उसका hardness है टू पॉइंट फाइव। ये आ, मैं आईएसएम धनबाद में भी ये चीज़ सीखा था। जो आपका नेल्स है, जो आपके पास जो टूल्स अवेलेबल है, जैसे कि हम लोग के पास एक कोई भी आप फील्ड में या ऑफिस में जाते हैं, आपके पास क्या रहता है, पेन, और क्या रह सकता है, एक पेंसिल, और उसके पास आपके साथ इनबिल्ट क्या है, नाखून। तो ये चीज़ में हम लोग पहले ही टेस्ट कर सकते हैं। कोई भी नया मिनरल मिला, जैसे कि आप फील्ड गए, आपको एक सोचिए कि लंप मिला, एक आयरन ओर का लंप मिला, तो उसको आप उठाए, पहले आप क्या करते हैं कि आप अपना नाखून से पहले देखते हैं कि स्क्रैच हो रहा है कि नहीं। अगर वो स्क्रैच हो गया मतलब उसका hardness आपका नाखून का hardness से कम है। अगर स्क्रैच नहीं हुआ मतलब आपका नाखून उसमें घिस गया, मतलब उसका hardness आपका नाखून से भी ज़्यादा है। तो क्या है कि रफली का आइडिया मिल जाता है, चलो ये इसका hardness तो टू पॉइंट फाइव से ज़्यादा ही है। तो इसी टाइप का ग्राफाइट, टीन और आइस, इसका 1.5 है, मतलब ग्राफाइट हो गया जैसे पेंसिल में हम लोग का ग्राफाइट रहता है, टीन, टीन हो गया, आइस हो गया जो माइनस थर्टी टू डिग्री सेल्सियस में रहता है, उसका hardness 1.5 है, मतलब हम उसको नाखून से भी स्क्रैच कर सकते हैं और वो होता भी है। वुड gypsum 2 है, जो हम लोग का लकड़ी है, इवन हम लोग का जो पेंसिल में जो बाहर का जो लकड़ी है, जो वुड है, उसको भी हम लोग स्क्रैच करें तो भी स्क्रैच होता है, तो उसका gypsum, उसका hardness 2 है। Plastics 2 to 2.5, finger nail 2.5। उसके बाद gold, silver, aluminium, zinc, galena, जो भी हम लोग का ये मेटल्स में आ गया, गोल्ड, सिल्वर, एल्यूमिनियम, ये सॉफ्ट रहता है, हम लोग को पता है गोल्ड चौबीस, ट्वेंटी फोर कैरेट का गोल्ड हो गया, एटीन कैरेट का गोल्ड, सिल्वर हो गया, उसको भी स्क्रैच करके आप स्क्रैच कर सकते हैं, तो उसका 2.5 टू 3 है, ठीक है। finger nail जैसे 2.5 है, gold, silver, aluminium, zinc, galena 2.5 to 3 है, मतलब उसको कुछ इस दायरे में जो भी रहता है minerals उसमें कुछ आप स्क्रैच कर सकते हैं, कुछ नहीं भी हो सकता है। उसके बाद calcite, copper, brass, bronze 3, copper penny 3.5, इसलिए बोला जाए पहले जो हम लोग का कॉइन था ना वो कॉपर का था, तो copper penny का 3.5 रखा हुआ है, ये भी किट में रहता है, वो जो scratch kit में एक कॉइन भी रहता है ताकि इजीली वो कैरी हो सकता है। Fluorite, iron, nickel 4, ordinary steel 4.5, apatite, tooth enamel 5 है, जो हम लोग का दांत है उसका भी hardness 5 है, मतलब बहुत ज़्यादा हार्ड है। knife ब्लेड, ये knife ब्लेड जो है ये भी उस scratch kit में रहता है, क्योंकि उसका एक छोटा सा knife कैरी करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो knife ब्लेड, ग्लास, जो हम लोग का विंडो ग्लासेस रहता है या जो भी डेली बेसिस हम लोग ग्लास देखते हैं, उसका है 5.5, इसीलिए उसको स्क्रैच करेगा तो भी वो नाखून से स्क्रैच नहीं होगा। हेमाटाइट, अब ये आ गया आयरन ओर में, हेमाटाइट हो गया 5 to 6, uranium, feldspar 6, concrete, ये इसीलिए इसमें ऐड किया कि इसके रेंज में भी 6.5 उसका दिखा हुआ है, इसमें भी बहुत सारा चीज़ है, लेकिन मैं जो हम लोग का डेली बेसिस में हम लोग को याद रहेगा उसका हम इसमें वो चीज़ को हम इसमें इंक्लूड किए हैं। तो concrete 6.5 है, steel nail 6.5 है, जेड, जेड एक, अ, एक मटेरियल है जो, अ, हम लोग बोलते हैं ना कि जेड, ये खास करके चाइना में बहुत ज़्यादा अवेलेबल है, इसका भी 6.5 है, ये स्टील से भी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, ऑर्डिनरी स्टील से। फिर quartz, quartz हो गया 7, emerald, tungsten 7.5, topaz 8, chromium 8.5, corundum, tungsten carbide 9, boron carbide, silicon carbide. ये कार्बाइड इसलिए यहाँ पे दिखाया मैंने, tungsten carbide जो है ना जिसका hardness 9 है, ये tungsten carbide हम लोग कहाँ यूज होता है? ये tungsten carbide हम लोग को लाइनर्स में यूज होता है क्रशर का, चाहे वो प्राइमरी क्रशर हो, ठीक है, जॉ क्रशर हो गया या जायरेटर क्रशर हो गया या कोन क्रशर्स हो गया, सेकेंडरी क्रशर्स, टर्शियरी क्रशर्स, जितना भी हम लोग का क्रशर्स है वहाँ पे tungsten carbide को ही हम लोग लाइनर में यूज़ करते हैं क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हार्ड होता है। नाइन, diamond लास्ट में टेन है। सोचिए नाइन और टेन, मतलब diamond सबसे हार्डेस्ट मटेरियल है और diamond दस से तो tungsten carbide नाइन है, तो बहुत अच्छा मटेरियल है वो लाइनर्स के लिए। बाकी boron carbide, silicon carbide, boron, boron nitride, ये सब nine point five, nine point five to ten के बीच में है। और एक पिक्चर यहाँ पे दिखा है पायराइट और fool's gold F E S two. Pyrite ये एफ ई एस टू है, इसको हम लोग सो ये भी आता है कि जो आयरन ओर का जो minerals है इसमें भी आता है कि पायराइट, लेकिन ये खास करके सल्फाइड का ही ओर है एफ ई एस टू, क्योंकि इसमें सल्फाइड का परसेंटेज ज़्यादा हाई रहता है। तो six point six to six point five इसका hardness है। पायराइट को हम लोग इसे नॉर्मली बोलते हैं फुल्स गोल्ड। तो ये कवर कर दिया हम लोग Mohs scale of hardness, उसको अच्छे से याद कर लीजिएगा, ये बहुत हेल्पफुल होने वाला है कोई भी एग्जाम में और कोई भी पार्ट ऑफ प्रोफेशनल लाइफ है उसमें बहुत काम आने वाला है। ओके फ्रेंड्स, इस वीडियो में इतना ही हम लोग कवर किए इसमें Mohs scale of hardness. अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा and share and subscribe my channel. See you in the next video with another informative video. Thank you.